हे नमस्कार प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सभी। उम्मीद करती हूँ कि बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से मन लगा के पढ़ाई कर रहे होंगे। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हो कि हमने 2000 क्वेश्चंस की सीरीज़ चला रखी है, उसी के उसी से संबंधित है हमारा ये वीडियो। चलो दोस्तों इसको स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आप मेरे को कमेंट करके बोल रहे थे कि मैम इसके बाद में आप जितने क्वेश्चन करवा रहे हो इनका टेस्ट लेना। तो दोस्तों मुझे ना अभी यूट्यूब के बारे में ज़्यादा आता नहीं है, टेस्ट लेना मेरे लिए संभव नहीं है कि कैसे क्वेश्चन बनाऊं और कैसे आपका ऑनलाइन मैं टेस्ट लूँ। तो मैं आपको बता दूं कि जो डॉक्टर लोकेश वाली सर है उन्होंने अपनी वेबसाइट लॉन्च की है और उस पर क्या है, उन्होंने जितनी भी एग्ज़ाम होती है, चाहे टीचर की एग्ज़ाम हो किसी भी स्टेट की, यूपी, बिहार, राजस्थान, पंजाब, या फिर आप नेट जेआरएफ की तैयारी कर रहे हो, फर्स्ट पेपर हो या फिर आपका सेकंड पेपर हो, सभी के उन्होंने टेस्ट सीरीज़ स्टार्ट की है। मैंने खुद आज उसको देखा खोल के तो मुझे काफ़ी अच्छी लगी। मैंने टेस्ट दे के भी देखा, हिंदी का जो फ्री वाला उन्होंने डाल रखा है एक, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। अगर आप लोग चाहते हो कि मैं पढ़ाऊँ, इसके बाद आपको टेस्ट दे के उसको देखना है कि भाई मुझे आता कितना है, तो आप वहाँ से देख सकते हो अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं है। और आप दोस्तों ये सारी चीज़ें आपके हाथ में, आप चाहो तो कर सकते हो, आप चाहो तो नहीं कर सकते, कोई दबाव नहीं है। आपने मुझे कमेंट किया कि मैडम टेस्ट लेना, इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ कि आप ऐसा कर सकते हो। उन्होंने लॉन्च किया और मुझे अपने मतलब निजी तौर पे काफ़ी अच्छा लगा। मैंने टेस्ट दिया, मुझे बहुत अच्छा उसका रिजल्ट भी मिला, मेरे ज़्यादातर क्वेश्चन ठीक हुए और मुझे बहुत अच्छा लगा। तो आप चाहो तो वहाँ से जाके उसको जो भी उनका है देख लेना एक बार जाके उनके चैनल पे, डॉक्टर लोकेश वाली सर के पे, उन्होंने इसके लिए वीडियो भी बना रखा है और सब कुछ बता रखा है। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। आचार्य रुद्रट ने किस रीति का आविष्कार किया? आपको बताना है कि आचार्य रुद्रट है, इन्होंने कौन सी रीति का आविष्कार किया है? लाटी का, वैदर्भी का, गौड़ी का या फिर पंचाली का? तो बताइए दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो क्या है? तो दोस्तों इन्होंने लाटी जो रीति है इसका आविष्कार किया था आचार्य रुद्रट ने, ठीक है। काव्य निर्णय ग्रंथ की रचना किसने की? दोस्तों आपको बताना है कि काव्य निर्णय ग्रंथ की रचना किसने की है? मम्मट ने, मतीराम ने, भिखारी दास ने या फिर चिंतामणि ने? तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो है भिखारी दास, आप याद रखिएगा इसको, ठीक है। इनमें से कौन सा रस संप्रदाय का व्याख्याकार नहीं है? आपको बताना है कि ये जो चार आचार्य है इनमें से कौन सा है जो रस संप्रदाय से संबंधित नहीं है, ठीक है दोस्तों। क्षेमेंद्र है, शंकुक है, अभिनव गुप्त है या फिर है विश्वनाथ। तो बताइए दोस्तों इसका सही उत्तर है वो क्या है? तो यहाँ पर दोस्तों हमारा जो सही उत्तर है वो है क्षेमेंद्र, ठीक है, आप इसको याद रखिएगा। काव्यशास्त्र के संप्रदायों में परंपरा से कौन सा संप्रदाय सबसे प्राचीन माना जाता है? दोस्तों आपको बताना है कि काव्यशास्त्र के जो हमारे संप्रदाय है उसमें परंपरा से जो प्राचीन सबको माना जाता है वो कौन सा संप्रदाय है, ठीक है दोस्तों।
रस संप्रदाय है, रीति संप्रदाय है, ध्वनि संप्रदाय है या फिर अलंक संप्रदाय अलंकार संप्रदाय है। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो है रस संप्रदाय, ठीक है। रस तरंगिणी और रस मंजरी ग्रंथों के प्रणेता कौन है? आपको बताना है कि रस तरंगिणी और रस मंजरी ग्रंथों के प्रणेता है ये कौन है? जयदेव है, अप्पम दीक्षित है, भानुदत्त मिश्र है या फिर विश्वनाथ है। तो दोस्तों बताइए इसका सही उत्तर है वो क्या है? तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा सही उत्तर है वो है भानुदत्त मिश्र, आप इसको याद रखिएगा। आचार्य क्षेमेंद्र ने इसमें से कि, इनमें से किस सिद्धांत का प्रवर्तन किया? दोस्तों आचार्य क्षेमेंद्र ने कौन से सिद्धांत का प्रवर्तन किया है? इन चारों में से आपको उसका नाम बताना है। वक्रोक्ति का, ध्वनि का, रीति का या फिर औचित्य का। तो दोस्तों बताइए इसका सही उत्तर क्या है? तो यहाँ पे जो हमारा सही उत्तर है वो है औचित्य, ठीक है दोस्तों। इनमें से कौन सी रचना आचार्य विश्वनाथ की है? दोस्तों आपको बताना है कि इनमें से कौन सी रचना है जो आचार्य विश्वनाथ की है। काव्य निर्णय है, काव्य प्रकाश है, छंदो मंजरी है या फिर साहित्य दर्पण है। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो है साहित्य दर्पण। साहित्य दर्पण जो रचना है वो आचार्य विश्वनाथ की है। इनमें से कौन सा सिद्धांत आत्मवादी है? दोस्तों आपको बताना है कि ये चार सिद्धांतों में से कौन सा सिद्धांत है जो आत्मवादी है, ठीक है। रस सिद्धांत है, अलंकार सिद्धांत है, रीति सिद्धांत है या फिर है वक्रोक्ति। तो बताइए दोस्तों इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है रस सिद्धांत। छंदो मंजरी के प्रणेता कौन है? दोस्तों आपको बताना है कि छंदो मंजरी जो ग्रंथ है इसके प्रणेता कौन है? भरत केदार है, हेमचंद्र है, गंगादास है या फिर है खेमेंद्र। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो है गंगादास, आप इसको याद रखिएगा, ठीक है दोस्तों। किस काव्य को चित्रकाव्य कहा गया है? देखिए दोस्तों कौन सा काव्य जिसको चित्रकाव्य भी कहा गया है, ठीक है, काफी अच्छा क्वेश्चन है ये। उत्तम काव्य को, मध्यम काव्य को, उधम काव्य, अधम काव्य को या फिर सर्वोत्तम काव्य को। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो है अधम काव्य, ठीक है, आप इसको याद रखिएगा, अधम काव्य को ही चित्रकाव्य कहा गया है। आचार्य मम्मट ने अपने काव्य प्रकाश ग्रंथ में काव्य का कौन सा गुण नहीं गिनाया है, मतलब कि नहीं बताया है। आचार्य मम्मट ने अपना जो ग्रंथ है काव्य प्रकाश, उसमें काव्य का कौन सा गुण है जो नहीं बताया है, आपको यहाँ पे ये बताना है। माधुर्य है, ओज है, औचित्य है या फिर है प्रसाद। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो बताइए आप मुझे जल्दी से। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है औचित्य। भारतीय काव्यशास्त्र के अंतर्गत कितने प्रकार के काव्य हेतुओं की चर्चा की गई है? दोस्तों आपको बताना है कि भारतीय काव्यशास्त्र के अंतर्गत कितने प्रकार के काव्य हेतु की चर्चा हुई है, ठीक है, या की गई है। तो दोस्तों चार, दस की, चार की, तीन की या फिर दो की। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या है? तो यहाँ पे जो हमारा सही उत्तर है वो है तीन, ठीक है दोस्तों, आप इसको याद रखिएगा।
रस गंगाधर ग्रंथ के रचयिता इनमें से कौन है? आपको बताना है कि रस गंगाधर जो ग्रंथ है उसके रचयिता कौन है? बामन है, विश्वनाथ है, मम्मट है या फिर है जगन्नाथ? तो इसका जो सही उत्तर है वो है जगन्नाथ। सांख्य दर्शन के आधार पर रस निष्पत्ति की व्याख्या इनमें से किस आचार्य ने की है? आपको बताना है कि सांख्य दर्शन के आधार पर रस रस निष्पत्ति की जो व्याख्या है वो कौन से आचार्य ने की है, ठीक है। शंकुक ने, भट्ट लोलट ने, भट्ट नायक ने या फिर अभिनव गुप्त ने। तो इसका जो सही उत्तर है वो है भट्ट नायक। भरत मुनि के अनुसार रसों की संख्या कितनी है? दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है। तो आप सभी जानते हो कि भरत मुनि के अनुसार रसों की जो संख्या है वो आठ है, ठीक है दोस्तों। कवि समय का सर्वप्रथम सम्यक निरूपण इनमें से किस आचार्य ने किया है? दोस्तों आपको बताना है कि कवि समय का सर्वप्रथम सम्यक निरूपण इनमें से कौन से आचार्य ने किया है? राजशेखर ने किया है, जगन्नाथ ने किया है, दंडी ने किया है या फिर वामन ने किया है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है राजशेखर। शब्दार्थों सहितो काव्यम इनमें से किसकी उक्ति है? आपको बताना है कि शब्दार्थों सहितो काव्यम ये किसकी उक्ति है? मम्मट की है, दंडी की है, भामे की है या फिर है भरत मुनि की? तो इसका जो सही उत्तर है वो है भामे। ठीक है दोस्तों, भामे ने कहा था शब्दार्थों सहितो काव्यम। नई समीक्षा आंदोलन में कौन सा पाश्चात्य आलोचक शामिल नहीं है? आपको बताना है कि नई समीक्षा आंदोलन में कौन सा पाश्चात्य आलोचक है जो शामिल नहीं था, ठीक है दोस्तों, या फिर नहीं है। तो देखिए दोस्तों, एलन टेट है, जॉन क्रो रेंसम, रेंसम है, विलियम एम्पसन है या फिर प्लेटो है। तो इसका जो सही उत्तर है वो आप मुझे बताइए दोस्तों जल्दी से। तो यहाँ पर जो हमारा सही उत्तर है वो है प्लेटो, ठीक है दोस्तों। पाश्चात्य काव्यशास्त्रीय ग्रंथ पेरी इप्सुस काव्य में उदात्त तत्व का लेखक कौन है? दोस्तों पाश्चात्य काव्यशास्त्रीय जो ग्रंथ है पेरी इप्सुस, इसको काव्य में उदात्त तत्व के नाम से भी जाना जाता है। इसके लेखक कौन है? रिचर्ड्स है, लोंजाइनस है, इलियट है या फिर है अरस्तु। तो दोस्तों ये बहुत ज़्यादा फेमस क्वेश्चन है, बार बार आता है। इसके जो लेखक है वो है लोंजाइनस, ठीक है दोस्तों। ये है हमारा लास्ट क्वेश्चन इस पार्ट का, तो इसको देख लेते हैं जल्दी से और ख़त्म करते हैं इस वीडियो को यहीं पे। वक्रोक्ति को काव्य का जीवन मानने वाले आचार्य कौन से हैं? दो, दोस्तों आपको यहाँ पे बताना है कि वक्रोक्ति को काव्य का जीवन मानने वाले आचार्य कौन से हैं? वामन है, भामे है, कुंतक है या फिर है दंडी। तो बताइए प्यारे दोस्तों इसका सही उत्तर क्या है? तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो है कुंतक, ठीक है। चलो दोस्तों हम चलते हैं अभी इस वीडियो में से, बाय बाय, आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।